अब इस सवाल में हमें कहा गया है कि हाफ इक्विवेलेंस पॉइंट पर पीएच का हिसाब लगाएं। तो इसके लिए पहले तो अपने आप को याद दिलाएं ना कि हाफ इक्विवेलेंस पॉइंट होता क्या है। इक्विवेलेंस पॉइंट वो पॉइंट होता है जब टाइट्रेट, जो कि यहाँ हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, इस चीज़ के साथ मुकम्मल रिएक्ट करे जिसे हम टाइट्रेट कर रहे हैं। यानी कि इस मिसाल में ये पोटेशियम सॉर्बेट है। अब हाफ इक्विवेलेंस पॉइंट वो पॉइंट है जिस पॉइंट पर आधा पोटेशियम सॉर्बेट सॉर्बिक एसिड में तब्दील हो जाए। या इसके बारे में सोचने का एक और तरीका यह है कि जिस पॉइंट पर पोटेशियम सॉर्बेट और सॉर्बिक एसिड की कॉन्सेंट्रेशन बराबर हो वो पॉइंट हाफ इक्विवेलेंस पॉइंट है। अब हम इसे पीएच से कैसे मिलाएं और इसको हल करने के लिए इन्होंने हमें दूसरी क्या मालूमात दी हुई है। अच्छा, एक अच्छी बात इसके मुतल्लिक ये है कि जब भी आप थोड़ा सा भी यहाँ फंसें तो फौरन सोच लिया करें कि इन्होंने हमें मज़ीद क्या मालूमात दी है, फिर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हम इसका जवाब किस तरह देना शुरू करें। तो उन्होंने यहाँ हमें सॉर्बिक एसिड की के ए वैल्यू दी हुई है जो कि एक इशारिया सात ज़रबे दस जिसके पावर है मनफी पाँच इतनी है। तो किसी तरह क्या हम सॉर्बिक एसिड के के ए को हाफ इक्विवेलेंस पॉइंट पर पीएच से जोड़ सकते हैं? बाकी दूसरी चीज़ जो उन्होंने हमें सवाल में दी हुई है वो फॉर्मूलों की एक पूरी कतार है। यहाँ तक कि इन्होंने इक्विलिब्रियम पर और इन तमाम नोशंस पर जो वो इस्तेमाल करते हैं इन पर फॉर्मूला का एक ग्रुप दिया हुआ है। और इनमें से जो फॉर्मूला सबसे दिलचस्प लग रहा है वो यहाँ मौजूद ये वाला फॉर्मूला है जिसे आप हैंडरसन हैसलबैक इक्वेशन के तौर पर पहचानते हैं। और हकीकत में इसे साबित करना मुश्किल नहीं है, ये के ए की तारीफ के ऐन मुताबिक है। फिर चीज़ों को दोबारा तरतीब देकर और फिर दोनों तरफ नेगेटिव लॉग लेकर ये फॉर्मूला निकाला है। अगर आप इसके बारे में मज़ीद जानना चाहते हैं तो मैं आपको मशवरा दूंगी कि आप Khan Academy की इस मौजू पर मौजूद पुरानी वीडियोस देखें। लेकिन यहाँ साफ बात यह है कि ये फार्मूला पीएच को पी के ए और एसिड इसके कॉन्जुगेट बेस की कॉन्सेंट्रेशन से जोड़ता है। तो हम यहाँ इनके दरमियान एक रिश्ता या कनेक्शन कैसे बनाएं? अच्छा, तो हाफ इक्विवेलेंस पॉइंट पर कॉन्जुगेट बेस में मौजूद एसिड की कॉन्सेंट्रेशन बराबर या इक्विवेलेंट होगी, तो ये और ये यहाँ कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ ये एक होगा, एक का लॉग सिफर होता है, लिहाजा हाफ इक्विवेलेंस पॉइंट पर पीएच बराबर होगी पी के ए के। तो यहाँ पी के ए क्या है? उन्होंने हमें यहाँ बताया कि सॉर्बिक एसिड का के ए बराबर है एक इशारिया सात ज़रबे दस जिसकी पावर है मनफी पाँच के। और एक बार फिर बताती चलूँ कि जब हम के ए के बारे में बात कर रहे होते हैं तो हम असल में एसिड के डिसोसिएशन कांस्टेंट के बारे में बात कर रहे होते हैं और इसीलिए हमने यहाँ सॉर्बिक एसिड का इस्तेमाल किया है और किसी भी तरह से ये दोनों कॉन्सेंट्रेशन एक जैसी होंगी। और अगर मैं पी के ए निकालना चाहूंगी तो मैं इसका नेगेटिव लॉग लूंगी, तो मैं इसका मनफी लॉग लेती हूँ। पी के ए बराबर होगा मनफी लॉग के ए के। अब यहाँ पर हम ये लगाएंगे तो पी के ए बराबर है मनफी लॉग दस का के ए, जो कि बराबर है मनफी लॉग दस जिसकी पावर है एक इशारिया सात ज़रबे दस जिसकी पावर है मनफी पाँच। तो ये देखते हैं कि ये किसके बराबर होगा। तो इस एक इशारिया सात ज़रबे दस जिसकी पावर है मनफी पाँच, इसका लॉग बराबर होगा तकरीबन चार इशारिया सात सात के। तो ये तकरीबन तकरीबन चार इशारिया सात सात के बराबर है। लिहाजा पीएच बराबर है पी के ए के, जो कि इसकी वैल्यू के बराबर है।